हम अपनी लोकल भाशों में इसे छोज़र कहते हैं यह एक छोज़र भड़ चुका है यह दर्या है ने इसमें पिछले साल बाढ़ आई थी बहुत ज्यादा पाई नमस्कार और वेलकम बैक टुदे चैनल माने में इस विपन एंडियो और वाचिंग दे ट्राइबल इंफ्रे है वहां पर नीचे जा रहे हैं खुबाकर चग्ड़ना वह सारी खुबानय गयाइब होरी है तो इसके लिए हम जा रहे हैं अभी आपनी खेत में वहां सारी कवाने निगाल लेंगे यह है कंटेनर जहां से चसमें यह सारी खुबान्या बिग की जाएंगी इसको भर के लाना है यह सामने घर का विवू जहां पे हमें एक्जक्त ली जाना है वह के अच्छी ह्एंट दो मिनिटू की दूरी पर है तो अब जाते हैं आपको दिखाता हूं सिधा वहां का भी मैं आपको थोड़ा यहां से ओवर आल विव देता हूं घर के सामने का विव कुछ ऐसा है जाते हैं अपने खेत में वहां से निकालते हैं पहले तो उस बूटे पर चड़ना पड़ेगा फिर वो सारी तोड़ने डंडे मार मार के कुछ बांट देंगे फिर आपको मिलता हूं सिधक खेत में ठीक है ना ओके आज़ी भाई लोग यह अपना काइंड आफ बाग जहां पर खुबानी के एक रोट के नाशपति के फिर शेव के बूटे लगे हुए हैं एंड यह बाग है दर्या के बिल्कुल पास में तो आप आवाज भी कम आरे होगी क्योंकि दर्या की आवाज बहुत ज्यादा आ रही है तो अगर थोड़ा वाइस कम आ रही होगी तो मुझे माफ करना बाई यह है यह है यह सर्दियों के लिए लकड़ी बचा के रखी हमें यह अखरोट का बूता यूनों हमारे बाग के आस्पास में यह दर्या है एंड पिछले साल इस दर्या में बहुत ज्यादा बाढ़ आ गई थी एंड हमारे जो बाग का एक हिस्सा है वो भी दर्या में चल गए था तो अभी यह बाग के काफी पास आ गए यह दर्या तो भाई लोग यह है दर्या का व्यू यहां से आप देख सकते हैं एंड साथ मैं हमना आग भी जलाई है आग का भी यहां पर थोड़ा काम रहने वाला है एंड यह है सेव कबूटा यह नीचे उतर रही है यह है खुबानी यहां से आभी खुबानी उतार रहे हैं इस पास में एक बोरी भी रखी हुए एक खुबानी उठाकर इस बोरी में डाली है यह पर फोकुस करें बिल में एक सुन्ग मोईश है अभी सिर्फ खुबानी को उपर से उतारा जा रहा है गयोंकि उपर से जो डंड़ इसमों को नीचे डाल रहे हैं तो अभी दो-तीन पीट फे लगी तो पहले इनको उतारने देते हैं जब सारा निकल जाएगा उपर से तो फिर इनको उठा उठा कर बोरी में डाल देंगे यह नो खेट के पास दर्या होने का यह फाइदा यह भी फाइदा फाइदा भी और नुफसान भी फाइदा यह है कि जब दर्या में बहुत जादा पानी आ जाता है तो उपर से लकड़ी आ जाती है तो जितने भी गाउं वाले हैं वह दर्या से लकड़ी निकालने आ जाते हैं तो यह नो समर्ज में विंटर्ज क्या कोट वह समर्ज में निकाल लेते हैं जब दर्या में बहुत जादा पा हम अपनी लोकल भाशा में इसे छज़र कहते हैं यह एक छज़र भर चुका है और अभी यहां सपास में बोरी भी है अब इसके बाद इस बोरी में डालेंगे नास थाईगा और यह अधि बोरी अभी तक भर चुकिक है और जब कच्ची होते हैं तो कच्ची होते हिसका परको एक थे बिल्कुल हरा होता है ऑश और में जादार अधिक्र Break तो आवाज आपको कम आरी होगी दर्या ने इस पीछले साल बाड आई थी भूत जादा पानी आये हुआ था तो अां वह कि द्लिया के उस पार गाओं का नाम मट्टी है कि यूनो वाठ आने पहले यह इससे सिघ पहले इस तर्या में बहुत ज्यादा बड़े-बड़े ब्लॉडर थी वह जैसों हिनो पानी है इतना ज्यादा इतना फ्लो था उस पानी का कि बड़े बड़े जो बोल्डर थे वो सारा अपने साथ बहाव ले गए यह दर्या अभी काइंड अप प्लैन है बिलकुल इससे पहले इतना जादे प्लैन नहीं था वहां पास में बीच में बहुत जादा बड़े बड़े बोल्डर से यहां के लोकल पीपल जो पानी देखो यहां पर फसी है कि अगर को बहुत जादा बहुत जादा तो नहीं वह से जल्दी उतार रहे हैं क्योंकि जल्दी उतारने का रीजन यह है कि अगर थोड़ा देर से उतारा तो यह साथ सारा चोरी करके ले जाएंगे इसलिए जल्दी उतार रहे हैं थोड़ा सा इस बार की फटल को एक नंबर हुई है बहुत ज्यादा भरी हुई थी यहां से सारा काम खतम हो चुका है जो जितने भी खुबानी उपर लगी हुई थी वो सारा उतार दी आमने अब हम खुबानी सारा उतार के जा रहे हैं उपर की तरफ एक बोरी भरके खुबानी निकली है अब कुछ हम खुद खा लेंगे कुछ अपने रिस्तदार मामा मामी को सारे को सब को बांट देंगे